तो हेलो एंड वेल्कम गाईज कैसे आप सब मेरा नाम तेशी सनप और आज में आप लोग को बताने वाला हूँ एक बिल्द है जो आपको आपकी माइन क्रफ्ट फुल में अभी क्या भी ट्राइ करना चाहिए तो लेट्स बिगिन तो इस बिल्द है के लिए आपको इतना सामान चाहिए दस स्टिकी पिस्टन दस लाइम ब्लॉक एक रेच्टोन डस्ट ना रेच्टोन रिपीटर एक बटन दस वुल ब्लॉक्स दस रेल दस माइन काट और दस टेंप्रेरी ब्लॉक्स तो चलिए शुरू करते हैं बनाना तब बटन लगाके उसके आगे रेच्टोन लगाना है एक और फिर रिपीटर एक ब्लॉक छोड़के रिपीटर ऐसे आपको सारे रिपीटर लगा लेने हैं तो मैं रिपीटर लगा लिए और बतादरे में एक मिस्टेक हो गई ति आपको नौ नहीं दस रेच्टोन रिपीटर लिए उसके बाद फिर आपके वूल ब्लॉक हैं उनको आपको सेंटर में ऐसे प्लेस करना है फिर ये कुछ ऐसा दिखेगा उसके बाद आपको इन सारे वूल ब्लॉक्स के ऊपर श्टिकी पिस्टिन प्लेस करना है उपर फेस करते होगे फिर ये कुछ ऐसा दिखेगा, उसके बाद फिर आपको इन सारे स्टिकी पिस्टंस के उपर स्लाइम ब्लोक प्लेट करना है फिर उनके उपर हर एक के उपर एक एक टेंपररी ब्लोक आप कोई भी ब्लोक इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके बाद हर एक पर एल लगाना है then next step is हर एक के ऊपर minecart रखना है उसके बाद नीचे के block destroy कर देना है फिर ये कुछ ऐसे दिखेगा अब आपका मशीन तयार है मैं इसे action में लाके दिखाता हूँ तो get ready guys in 3,2,1 ये देख सकते आप ये इसा pattern सा बन गया है और अगर अगर आपको इसको ये continuous बनाना है तो आपको खोड़ा आगे जाते हैं चाल redstone repeater ऐसे place करने होगे हर एक पर तीन बार click करना है फिर उसके बाद इन सब के वीच में redstone place करना है सिवाए एक के यहाँ पर एक redstone torch place करना है फिर इसे break करना है और तीन repeater को off होने दना है उसके बाद place करना है फिर ये ऐसा clock बन जाएगा फिर आपको इसे इससे connect कर देना है फिर आपको इससे connect कर देना है पिस्टिन continuous ये हो रहे है और ये cycle infinitely चलता रहेगा like and subscribe for more amazing minecraft viral hacks bye bye you